गुड मॉर्निंग एवरीवन माई नेम इस अर्मजान विराने फ्रॉम इक्रा हाई स्कूल आज हम पढ़ने वाले सेप्रो ट्रॉप्स के बारे में और हाव नूट्रियंट आर रिप्लिस्ट इन दे सॉयल के बारे में तो चलवाज के लक्षे स्टार्ट करते हैं You might have seen packets of mushrooms sold in the vegetable market तो अपने देखा होगा के vegetable market के ने Mushrooms मिलते हैं You may have also seen fluffy umbrella-like patches growing in moist soil or on rotting wood during the rainy season Let us find out what type of nutrients they need to survive from, where they get from फिगर 1.7 पैकेट्स ऑफ मश्रूम्स एे मश्रूम ग्रोइंग और डीकेंग मटरियल तो मश्रूम नहीं कहाने ग्रोह होता है एधा और मश्रूम एग्जामपल है सेप्रोट्रॉपिक और गैनिजिम का मतलब होता है जो लिविंग और डिकिंग मैटर के उपर ग्रोव होते है उनको हम कहते है सेप्रोट्रॉपिक नुट्रिशन अभी पहला एक्जमपल लो मस्टर में दूसरा एक्जमपल है फंगस फंगस ग्रो होता है ब्रैट के उपर अभी एक्टिविटी 1.2 के अंदर दिया हुए आपको एक ब्रैट का प्रीस लेना है और इसको गीला करना है तिन चार दिन के लिए आपको कोई एक जगा पे कोई भ माइक्रोस्कोप के अंदर अबसर्फ कोईने पे आपको cotton-like structure दिखेगा और वो क्या होता है? फंगस होता है और फंगस और mushroom example है सेपरोट्रॉप्स का और नूट्रिशन को घ़ा दा है सेपरोट्रॉपिक नुट्रिशन अभी जो फंगस के है. फंगस के पूर्ज है मतलब फ जैसे उनको जैसे उनको डीकेंग मैटर मिलता है तो वो क्या करते है वहाँ पर बैठते है और बाद में वहाँ पर जर्मिनेट करते है और ग्रो करते है तो इस तरह से वो चीज़ों को खराब करते है फंगस नॉर्मली पिकल्स के उपर भी ग्रो होते है लैजर के उपर भी ग और दुसरा लिविं irrelevant ऑॉर्गनिजम र डिपैंड होता है और दूसरा लिविं गॉर्गनिजम पहले लिविंग अरकर डिपैंड हुता है इपने न हेला सर्वाइवल के लिए झांपल के लिए ए फोर्थ袈 ऑयर ञापने पामध प्लाइंट के लिए ठिवर थयां प्लांट और फंगस एक दुसरे को कुछ specific तरह के nutrient प्रोवाइड करता है ताकि survival possible हो पाए और दोनों को फाइदा हो पाए अब दुसरा example है यहाँ पर लिकन्स का इन organism called लिकन्स एक chlorophyll containing partner which is an algae तो algae किंदर आता है लाइचन्स आते है और फंगस प्रोवाइड फंगस लिफ तुगैदर तो लिकन्स और फंगस साथ में ही रहते है तो फंगस प्रोवाइड करता है algae को प्रोवाइड शैल्टर, water and mineral to the algae in return algae क्या प्रोवाइड करता है अभी algae हम बता है वो food बना सकता है algae के पास chlorophyll होता है और वो chlorophyll की मतलब से वो food बना सकता है तो fungus प्रोवाइड करता है nutrient प्रोवाइड करता है जिससे carbohydrate, starch यह सारी तरह के वो nutrient प्रोवाइट करता है फंगस को तो symbiosis का मतलब यही होता है कि एक living organism दुसरे living organism से उसको कोई चीज़े मिल रही है और in return वो living organism दुसरे living organism को कुछ दे रहा है बाद में अगला topic है how nutrients are replaced in the soil अब यह topic केंदर दिया हो आज़ी हमने देखा था पहले अभी farmer क्या गर्ता है ग्रो गरता है crop को grow करता है वो crop को क्या डायब को वाठर चाहिए यह रएलग-अलग तरह के nutrient चाहिए nutrient जासे की nitrogen हो गया potassium हो गया phosphorus हो गया यह सारे तरह के nutrientASON चाहिए अभी फार्मर में क्या-क्या क्रॉप को ग्रो कर दिया वो लैन्ड के उपर बाद में हूब प्लैंडेंड स्ने जिसे फॉस्फरोस, निट्रोजन। अभी क्या होगा है आभी वो सॉयल के correct jaw को अ क्या क्या है नूट्रिंट की बहुत ही कमी है वो लेंड के ईंदर अभी फिरसे फारमर लो ग्रो करेगा तो नूट्रिंट अविलेबल नहीं है ताकि वो GREEN nap पहली बार हमने जब ग्रो किया था के उपर है रोइल पर क्रॉप को वह शांच व्ह Έ्लए वह रन्ड के अपर क्रॉपंध को तो क्रॉप ने सागे सार नीट्रीक विप्रप्राइशं । यह प्रते शेंदे नजले स्रव दाद्व से सभश करें। अब हैं जुक्षेती सब करने अबुस्तर सेजन के इंदर जुसरे crop को grow करने के पहले वो soil के अंदर manuevr और fertilizer को add कर लिता है Manuevr और fertilizer काके होता है Manuevr fertilizer के अंदर nutrient होता है Manuevr बनता है naturally and fertilizer बनता है Industry से बनता है Right यो इसके अंदर nutrient होता है phosphorus, potassium यह उससारे nutrients होता है Prem 행복 जैसे उसको दाल दिया जाता है तो soil के अंदर यह साइड nutrition आ जाते है बाद में उसके बाद में farmer क्या करता है crop को grow करता है और बाद में plant grow पाता है क्योंकि अभी soil के अंदर nutrition है तो इस तरह से दिया हुए how nutrients are replaced in the soil तो किस तरह से soil के अंदर फिर से nutrition आते है अभी plant अभी देखो nutrition थो चलो हो गया अभी plant के पास अभी कुछ plant के पास क्या होता है plant डायरेक्ली तो एब्सवर्ब नहीं कर सकता है nitrogen को nitrogen abundant quantity में प्रासने है हमारे एयर के अंदर nitrogen Nosan plant डायरेक्ल Sinn को एब्सवर्ब नहीं कर सकता है तो इसलिए क्या होता है अभी कुछ प्लाइंट्स के अंदर नाइट्रोजन को एब्सॉफ करने के लिए अलग-अलग तरह के मैकनिसम होता है तो कुछ प्लाइंट्स के अंदर क्या होता है जैसे एक लिग्मिनिस नाम का प्लाइंट है उसके पास root से और roots के अंदर roots के अंदर ऐसा structure है Roots के अंदर कुछ अ- prostu जयि ? यह structure को हम नम कहते ह। rondNodule के अंदर RICOSVM न आम का Bacteria होता है जो के nitrogen को right ? root के अंदर जैसे nitrogen आता है Nitrogen इक गयस के form के अंदर होता है तो nitrogen को rhizobium नाम का जो bacteria है वो nitrogen को Nitrates और Nitrites में convert करता है और बाद में plant Nitrates के और Nitrites और Nitrites के form में convert हुआ है nitrogen इसको absorb करता है और Nitritesose और नाम के formने nutrition की तरह intake करता है तो इस तरह से इस तरह से प्लैंट इस तरह से प्लैंट नाइट्रोजिन को कनवर्ट कर रहा है यहां पर नाइट्रीट और नाइट्राइट के फार्म में बाद में वो उसको खाने की तरह ले पा रहा है यहां पर यह दो तरह की टॉपिक दिये हुए पहला तो यह गिया होगा था कि फटिलाइजर और मैनवर की बारे में किस सब्सक्राइब से दालता है फटिलाइजर मैंवर ताकि दूसरी बार प्लैंड को ग्रोव कर पाए है वापसा खतम हो गांट तो तुसरी बार दालेगा वही जमन के अंदर चौति बार दालेगा चितने बार वह फार्मर वह वह लैंड के अंदर ग्रोव कर रहा है दुसरा टॉपिक हमने पड़ा कि कुछ प्लाइंट्स होते है जैसे लिग्यूमनेस प्लाइंट उसके पास रूट नॉडिल होता है रूट नॉडिल के अंदर नाइट्राइड में ताकि प्लाइंट एब्सटाव कर राये प्लैंट डिरिक नाइट्रिजन को अब्सटाव लिए पर नाईट्रिट को जो कि कण्वर्ट किया जाता है राइस फिएयम बेक्टेडिया से तो यह हमने पड़ा इसके बार एक ठीक है अभी यहां पे लो भी नहीं होगा है कल मैं देखने वाल हैं कल मैं आपको साइंड करोगा पीडियों साइंड करोगा एक्सराइज चापटर नमबर वन की है फेल गूड देफ डेव